Hello, good morning my dear kids, I have a wonderful day to all of you, how are you all, I hope you all are fine and today we are going to learn about bedroom हमारा bedroom होता है न जहाँ पर हम रहते हैं sleeping करते हैं तो इसको बोलते हैं before bedroom let's see, wow, ये देखो ये क्या है, ये तो है, ये है before bedroom before bedroom, हमारे bedroom में क्या क्या होता है before bed होता है, क्या है ये before bed और ये है C for chair, ये थ hanno बैट के हम इस study करते हैं ये है T for table, टेवल, टेवल पर हम अपनी books को रखते हैं ये है judging, इसमें हम अपनी सारी books को एक साथ रखते हैं तो इसको बोलते है you as for self, जिसमें हम अपनी books को रखते हैं को बोलते है एंड यह जो देखो यह नीचे बिचा होता है न फर्ट स्पेस को बोलते है M for mat and और क्या होता है और क्या होता है वाओ यह क्या है यह है C for cupboard C for cupboard इसमें हम लोग अपने cloths को रखते हैं न तो इसको बोलते है C for cupboard क्या है यह C for cupboard एंड यह रेखो यह क्या है U light कैसी आती है लैंप रहता है न उसमें bulb लगा होता है जिससे light होती है पूरे रूम में तो ये है C for cupboard और ये है L for lamp C for cupboard and ये है L for lamp and ये है cloths जिनको हम wear करते हैं ओ वाओ ये क्या है ये है C for computer C for computer computer में क्या करते हैं computer में हम लोग study करते हैं study करते हैं painting भी कर सकते हैं कितनी तारी चीज़े कर सकते हैं computer में तो ये है C for sleeping करते हैं ये देखो ये पूरा है ये है before bed and ये ये जो जब हम sleeping करते हैं तो ये कुछ ओड के सोते हैं तो उसको बोलते हैं blanket या फिर quilt क्या बोलते हैं blanket या फिर quilt और जो नीचे बिचा होता है उसको क्या कहते हैं उसको बोलते हैं bed seat क्या बोलते उसको वेट सीट और क्या होता है हमारी रूम में रूम में क्लॉक भी होती है जो हमें टाइम बताती है क्लॉक कैसी इस टाइब से क्लॉक भी होती है जो हमें टाइम बताती है सी फॉर क्लॉक हमें टाइम कैसे पता चलता है क्लॉक से पता चलता है और ये जिस पर हम अपना सर रखते हैं क्या कहते हैं P for pillow Save with me P for pillow P for pillow ये है M for mat M for mat और ये है Q for quilt Q for quilt जिसको उपर से ओड किस होते हैं उसको बोलते है Q for quilt और जो नीचे बिची होती है उसको कहते हैं B for bed seat B for bed seat और क्या होता है ये क्या है सी for curtain C for curtain ये हमारी window में लगे होते हैं ये हमारी window को cover करते हैं तो इनको बोलते है C for curtain C for curtain and अभी फिर से एक और बार revise करें स्टार्टिंग से करें हमारी रूम में क्या क्या होता है तो ये हमारा bed हो गया ये हमारी chair हो गई ये study table और ये हो गई सेल्फ, सेल्फ में क्या करते हैं, सेल्फ में तो बुक्स को रखते हैं, सेल्फ में किसको रखते हैं, बुक्स को रखते हैं, तो ये हो गई s for self and ये हो गई c for cupboard and ये है l for lamp lamp से क्या होती है हमारे रूम में light आती है l for lamp और क्या होता है हमारे रूम में ये है c for computer इसमें हम लोग study करते हैं ये है c for computer और ये लोग तो computer Kahler रहे हैं वाव and ये है हमारा bed In bed में boys sleeping कर रहा है और जो हम उपट से डालते हैं उसको बोलते हैं quilt या फिर blanket और जिस पर लेटते हैं उसको बोलते हैं bed seat bed seat बचाते हैं ना नीचे और ये sir के पास में क्या रखते हैं pee for pillow क्या रखते हैं pee for pillow तो ये सारी things होते हैं हमारी room में होती हैं और भी आप भी सर्च करना आपके room में और क्या क्या होता है okay kids bye have a good day take care